हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आज हम बनाने वाले हैं thekua, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और ये Bihar ki traditional recipe है, छठ पूजा में इसे ख़ास तौर से बनाया जाता है। तो यहाँ हमने दो कप आटा लिया है, उसके बाद इसमें हम मोइन के लिए घी डालेंगे। तो यहाँ हमने दो कप आटा में तीन से चार चम्मच घी का यूज़ किया है और इस तरह से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आटा में घी मिक्स हो गया है। इस तरह से दोनों हाथों से अच्छी तरह से मसल लेना है ताकि अच्छी तरह से ये मिल जाए। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ नारियल, ये कच्चा नारियल है, और एक चम्मच सौंफ, थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद हो डाल सकते हैं, और थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। दो कप आटा में हमने यहाँ आधा कप चीनी का यूज़ किया है। और इसे सानने के लिए हम पानी नहीं डालेंगे, दूध का यूज़ करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालेंगे। दूध हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। और इसे एक हाथों से इसे मिक्स करते जाएंगे। तो इसे डो नहीं लगाना है, डो नहीं तैयार करना है इसका, एक सख्त आटा बन जाए, बहुत ही सख्त बनाना है इसे, गीला नहीं होना चाहिए वरना thekua ख़राब हो जाता है हमारा। तो दोनों हाथों से अब इसे मिक्स करेंगे, अच्छी तरह से मसल लेंगे। तो अगर आपको सूखा लगे तो हल्का सा दूध और डाल सकते हैं इसमें। और इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, देख सकते हैं। और ये बहुत ही सख्त गुथाया है। तो अब क्या करेंगे कि लोई बनाएंगे। तो आपको जितना बड़ा अगर thekua बनाना है उतना बड़ा इसका लोई बना सकते हैं, छोटा या बड़ा। तो ये रोटी का आकार का लोई है। सभी को इसी तरह से हमने बना लिया है। सभी लोई को इसी तरह से चिकना कर लेना है। तो सभी लोई चिकना हो गया है। अब क्या करेंगे कि सांचा लेंगे। ये सांचा मार्केट में आसानी से मिल जाता है और सांचा के ऊपर घी लगा लेंगे। घी या रिफाइंड कुछ भी आप लगा सकते हैं। और बीच में लोई को रख कर इस तरह से हल्का सा दबा देंगे। तो देखिए कितना आसानी से ही निकल जा रहा है। इसका मतलब है कि आटा बहुत ही अच्छी तरह से सनाया है। तो इसका आटा सख्त होना चाहिए, गीला होने से ये नहीं बनेगा। तो सभी को इसी तरह से बना लेना है। तो हमने सभी thekua को इस तरह से बना लिया। अब चलते इसे फ्राई करने। तो गैस पे हमने पहले से ही यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें एक बार में जितना आ सके उतना डाल देंगे।
तो इस तरह से अब क्या करेंगे कि इसे अलट पलट कर अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। तो एक बार इसे पलट लेते हैं। और ये thekua फ्राई करते समय फ्रेंड्स ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रहे, हाई नहीं करना है, वरना क्या होगा कि ऊपर से तो अच्छा दिखेगा लेकिन अंदर ये thekua कच्चा रह जाएगा। तो देखिए इसका कलर कितना अच्छा से चेंज हो रहा है। तो देखिए इसका कलर हल्का हल्का चेंज हो रहा है। तो इसे अलट पलट कर इसी तरह से इसे फ्राई कर लेंगे और देखिए कितना प्यारा सा कलर आ गया है। फ्रेंड्स, अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और देखिए thekua बनकर रेडी है। अब क्या करेंगे कि इसे निकाल लेंगे। और कलर देखिए कितना बढ़िया सा आया है। तो आप ही इसी विधि से बनाइए, chhathi Maiya Ko चढ़ाइए और इसे एक थाली में निकाल लेंगे। और सभी को इस तरह से हमने बना लिया है। तो देखिए कितना आसान है ये thekua बनाना और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही कम समय में ये बन जाता है। तो फ्रेंड्स, आप चीनी के जगह इसमें गुड़ का भी यूज कर सकते हैं। गुड़ को गुनगुने पानी में थोड़ा सा घोल के तब डालिए तो वो भी बहुत ही अच्छा टेस्टी बनेगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।